मुआ जो करबला में उसी का एक मनजल दिखाता हूँ बहुत ही चोटा सा एक वाकया तुमको सुनाता हूँ हुआ जो करबला में उसी का एक मनजल दिखाता हूँ बहुत ही चोटा सा एक वाकया तुमको सुनाता हूँ बहुत ही चोटा सा एक वाकया तुमको सुनाता हूँ जनाबे हजिरते हुरो हो गए इसलाम पर कुरूबां खुदा के दीन पर muitas के नाम पर खुरुबां फिर उसके बद अपनी जान दिय आनो मोहमद ने वाफा को एक नय पहचान दिय आनो मोहमद ने वफादारी का आईना बना जैनब का नजराना उबुले बारगाहे रब हुआ जैनब का नजराना हुसेनी अज मोहिमत की हुई है आबुरु जैनब लुटा कर अपने घर को हो गई है सुरुखुरु जैनब हसन का लाल जो दूला बना था खून में डूबा जनबे हजरते का सिम का सहरा खून में डूबा अभी तो रंग भी हातों से मेंदी का न छूटा था जो कल दुलहन बनी थी आज वो ही हो गई बेवा आजब आलम थखे में का आजब को हो राम उबर पा था फक्त नामें खुदा था सात पानी था ना दाना था वो अकबर जिन को जैनब ने बड़े नाजों से पाला था वो अक्बर जिनका हर अंदाज इमाता उजाला था गैरन की तरफ जब हम शबी है सैयद आली खुदा शाहिद रुखे दीने नभी पर छागई लाली लहु अक्बर का जैनब ने मला जब अपने चेहरे पर लहु अक्बर का जैनब ने मला जब अपने चेहरे पर तो एक खंजर सा चल कर रह गया मौला के सीने पर तो एक एक करके सब के सब के सब पुरुबाद रह गया मौला के सीने पर रहे हक में किसी का इस तरह चलना नहीं आसा रहे हक में जनाबे हजरते आविदि के जो भी मार थे बेहद खड़े होते ही गिर जाते थे वो लाचार थे बेहद बहुत कम जोर थे फिर भी वो जनब से लगे कहने मुझे भी अब राजारन की मेरी फूपी दिला दीजे मैं अपनी जान पाए इपन हैदर पर फिदा कर दूं है मुझे भी मेरे बाबा का हक वो हक अदा कर दूं लईनों को मैं अपनी तेग के जोहर दिखाऊंगा लईनों को मैं अपनी तेग के जोहर दिखाऊंगा खुदा चाहेगा खुदा चाहेगा तो राहे खुदा में काम आऊंगा खुदा चाहेगा तो राहे खुदा में काम आऊंगा दिया शबीर को पेगाम आबिद जाके जैनब ने रजा आबिद भीरन की मांगते हैं क्या कहूं उन से ये बातें सुनके जैनब की हुए शबीर अफसुरदा तबियत कुछ जरा संभली तो ये आबिद से फरमाया सुनो सज्जाद मैं जो कहे रहा हूं गोर से सुन लो नसीहत के गोर पारे मेरे लखते जिगर चुन लो मैं सच कहता हूं तुम से है नभी शाहिद खुद शाहिद अभी बीमार हो तुम और बहुत कमजोर हो आबिद हुई है बंद गुर्बानी की हर एक राह हो ऐसे में नहीं जायज जहादे फी सबी लिल्ला हो ऐसे में नहीं जायज जहादे फी सबी लिल्ला हो ऐसे में नसीहत भी यही मेरी यही मेरी वसियत है अभी इस घर को जैनब और तुमारी ही जरूरत है तुम्हारे बाद नसले फात में मिट जाएगी आबिद अली के घर की वीरानी मुझे तड़ पाएगी आबिद यह जो भी हो रहा है कौन दुनिया को बताएगा यह तस्वीरे सितम की कौन लोगों को दिखाएगा तुम्हें मालूम है मजलूम मुसलिम की कहानी भी यहां देखा है तुमने खुन से महगा है पानी भी तुम्हारे सामने आनो मुहम्मद की शहादत है हमारे बाद हमारे बाद इस घर को तुम्हारी ही जरूरत है हमारे बाद इस घर को तुम्हारी ही जरूरत है तुम्हें मालूम किस तरहां से आखिर को गए बाजू बताओगे तुम्ही कैसे कटे अबबास के बाजू सुनेंगे लोग तुम से अकबर जाबाजी की बाते सुनाओगे तुम्ही ये कर्बला की दुख भरी बाते तुम ही कासिम की रुदादे शहादत भी सुनाओगे तुम ही दुनिया को एहले बैत की हालत बताओगे सुनाओगे तुम ही मजलुमित की दासिता आबिद मुखालिफ है अभी अपने जमीनों आसमा आबिद मुखालिफ है अभी अपने जमीनों आसमा आबिद ना होगे तुम तो असगर की शहादत राएगा होगी ना होगे तुम तो असगर की शहादत राएगा होगी भला कैसे ये सचाई जमाने पर आया होगी भला कैसे ये सचाई जमाने पर आया होगी भला कैसे ये सचाई जमाने पर आया होगी बताओगे तुम ही सबको लुटा है काफला कैसे रहा जारी सितम और जार का ये सिलसिला कैसे भूई है बेरिदा कैसे अलिजादी नभीजादी तुम ही काटोगे जो बोई हैं हमने तुख में आजादी उठाना है तुम ही को बोज भी रुशुदों हिदायत का तुम ही को हक अदा करना है ए आबिद शरीयत का हमारे बाद जिम्मेदारियां इस घर की हैं तुम पर तुम्हारे सामने है खून में डूबा हुआ मनजल बताना तुम जमाने को जला कैसे ये का शाना सुनाना एहले ही मा को मेरी जुर्रत का अफसाना सुनाना एहले ही मा को मेरी जुर्रत का अफसाना ये बातें बाप की सज्जाद आखिर माने लेते हैं नहीं जो जानते थे आज तक वो जाने लेते हैं जनाबे हजरत शब्दीर अब मैदा में आते हैं अली ए मुर्दुजा की शान दुनिया को दिखाते हैं जिधर भी जाते हैं शब्दीर बिजली बन के जाते हैं कोई बाजू कलम करते हैं कोई सर उडाते हैं सदाए घैबु सुनकर सर को सजदे में जुकाते हैं यहां से सुर्खुर हो कर नभी के पास जाते हैं यहां से सुर्ख रू होकर नभी के पास जाते हैं यह हक है और इस हक पर मेरा इमान है कैसर खुदा के दीन पर शब्दीर का एहसान है कैसर खुदा के दीन पर शब्दीर का एहसान है कैसर पर शब्दीर का एहसान है